Hello friends, CompetitionCommunity के weekly current affairs Program में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए फ्रेंड्स, आज हम देखते हैं पिछले वीक में साइंस टेक Environment से रिलेटेड उन सभी महत्वपूर्ण current affairs को जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है, उन सभी पार्ट को कवर करेंगे। पिछले वीक में हमने 10 अप्रैल तक के पार्ट को कवर किया हुआ था, उसके आगे हम 11 से लेकर 17 अप्रैल तक के current affairs को कवर करेंगे जो Environment और साइंस और टेक्नोलॉजी से रिलेटेड होगा। और हमारा अप्रोच जैसा कि हमेशा कवर करते रहे, इसका करंट पार्ट को भी कवर करेंगे, पैरेलली इसका जो है स्टैटिक पार्ट को भी कवर करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को, जिसमें फर्स्ट पॉइंट आप देख रहे हैं वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी, और कई बार ये एग्जाम में आपके पूछा जा चुका है। cgpsc देखें, यूपीएससी देखें, इन सभी एग्जाम में ये पार्किंसन डिसीज पूछा जा चुका है। अगर आप देखते हैं कि ये पार्किंसन जो डिसीज का जो डे है क्यों सेलिब्रेट किया जाता है, क्यों इसे मनाया जाता है, नॉट सेलिब्रेशन, इसे क्यों मनाया जाता है, क्योंकि यहाँ पे इसमें अवेयरनेस फैलाना हमारा ऑब्जेक्टिव होता है। तो ये पार्किंसन, वर्ल्ड पार्किंसन डे क्या है देख लीजिए कि एवरी ईयर हम 11th April को इसे क्या करते हैं, मनाते हैं, जिसका प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या होता है, सभी आम लोगों को पार्किंसन डिसीज के बारे में जागरूक करना। ये पार्किंसन डिसीज बेसिकली एग्जाम में जो पूछा जाता है वो सीधा-सीधा स्ट्रेट फॉरवर्ड पूछा जाता है कि ये किससे संबंधित होता है, तो आपके नर्वस सिस्टम यानी तंत्रिका तंत्र से संबंधित होता है। तो याद रखना पार्किंसन डिसीज जो है आपके तंत्रिका तंत्र से संबंधित होता है, उसको लगातार कमजोर कर देता है। तो ये आप याद रखेंगे। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हार्मोन्स का नाम सुने होंगे, डोपामाइन। डोपामाइन को फील गुड हार्मोन्स भी कहा जाता है, इससे आपको खुशी महसूस होती है। तो याद रखना ये ब्रेन सेल जो होती है, जो नर्वस सिस्टम होता है, आपका जो मस्तिष्क होता है, उस मस्तिष्क में जितनी कोशिकाएं या सेल्स होती हैं, इसको ये क्या करता है, किल करना स्टार्ट कर देता है, उसे डैमेज करता है, जिसके कारण जो है डोपामाइन, जिसे फील गुड हार्मोन्स हम कह रहे हैं, उसका स्तर जो है पूरी तरह से गिर जाता है या कम हो जाता है। तो ये बेसिकली समझिएगा कि यहाँ पे इसके कारण जो है ब्रेन सेल्स को डेथ हो रही है, डोपामाइन का स्तर कम हो रहा है, जिसके कारण शरीर में या उस आपके बिहेवियर में बहुत सारे प्रॉब्लम्स आना स्टार्ट हो जाता है। इन जनरली अगर आप पार्किंसन डिसीज क्या है अगर आप पूछें तो इसे नोट कर सकते हैं, क्योंकि ये 11th April का ये वीक, पिछला वीक गया है, इसमें ही हम इसे कवर कर रहे हैं। याद रखना इसमें क्या होती है कि आपका पूरा बैलेंस जो है वो पूरा बिगड़ जाता है, मांसपेशियां आपकी सख्त हो जाती हैं, शरीर में कंपन पैदा हो जाती है, और जनरली ये 60 एबव वाले लोगों को ये पार्किंसन डिसीज बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम करती है। यूरोपियन कंट्रीज में खासकर या ये चीज़ें बहुत देखी गई हैं, लेकिन अब इसका ग्लोबल सिनेरियो भी बहुत बढ़ चुका है, जिसमें कि काफ़ी हजारों करीब आ, कहते हैं कि 60 लाख से ज़्यादा इसमें इस पार्किंसन डिसीज से क्या है, प्रभावित है ग्लोबल सिनेरियो में देखा जाए तो। अब याद रखना इसमें दो महत्वपूर्ण बातें कि डोपामाइन का स्तर कम होना, दूसरा पार्किंसन डिसीज 11th April को है और किससे रिलेटेड है तो तंत्रिका तंत्र या नर्वस सिस्टम से रिलेटेड है, ये याद रखेंगे, ठीक है। और एक और महत्वपूर्ण बात देखेंगे, इसमें इसका कोई इलाज अभी तक उपलब्ध नहीं है। जब आप देखते हैं मॉडर्न टेक्नोलॉजी, साइंस टेक्नोलॉजी इतनी आगे बढ़ चुकी है, उसके बावजूद यहाँ पार्किंसन डिसीज का कोई क्योर नहीं है, इसकी किसी प्रकार की कोई इलाज की संभावना फिलहाल नहीं है। तो बस इतना याद रखें, क्योंकि एग्जाम में कई दफा पूछा गया है और फॉर्चुनेटली ये पिछला वीक ही वही से 11th April वाला था, इसलिए मैंने पार्किंसन डे को इसमें आप सभी के लिए शामिल किया हुआ है ताकि इसका आप बेसिक नॉलेज ले सकें, ठीक। दूसरा है देखते हैं, ये एक ऐसा डे है जिसको देख के आप सोच रहे होंगे इसे क्यों शामिल किया गया है। ये है आपका world Chagas disease day. World Chagas disease day इसलिए इंपॉर्टेंट है, देखिए सबसे पहले 14 अप्रैल को ये पहली बार मनाया जा रहा है। सो आपके प्रीवियस किसी एग्जाम में ये पूछा नहीं गया होगा, नाउ ऑनवर्ड्स किसी भी एग्जाम के लिए बहुत यूजफुल टॉपिक है, बहुत यूजफुल कंटेंट है। वो है विश्व चगास दिवस, जिसे 2019 को डब्ल्यू एच ओ ने इसे क्या है नाम दिया और 14 अप्रैल 2020 को पहली बार इसे मनाया गया था और अभी 2022 आ गया है, तो पहली बार इसे मनाया गया था 2020 में। अब वैसे उसके बाद देखते हैं अभी 2022 की स्थिति में, तो आप यहाँ पे देख रहे हैं 2021 में सेकंड, 2022 में थर्ड। तो याद रखेंगे विश्व चगास दिवस, आप याद रखेंगे चगास के बारे में यूपीएससी में पूछा जरूर जा चुका है, लेकिन चगास डे नहीं पूछा है, तो ये आने वाले एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ा इंपॉर्टेंट कंटेंट है, आप याद रखेंगे। इसके बाद देखेंगे इसमें क्या है, इसको ऑब्जेक्ट, इसका क्या ऑब्जेक्टिव है, क्यों मनाया जा रहा है, चगास रोग के बारे में जागरूकता फैलाना। ये क्या होती है, बेसिकली एक संक्रामक बीमारी है, फैलने वाली बीमारी है, जो बेसिकली जिनके पास हेल्थ प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा होती हैं या जो गरीब तबके के लोग होते हैं जहाँ पे हेल्थ फैसिलिटी नहीं है, उन तक ये जो है चगास रोग काफ़ी तेजी से फैलता है। इसे और किस नाम से जाना जाता है, साइलेंट एंड साइलेंस्ड बीमारी के नाम से जाना जाता है। बेसिकली चगास नाम इसलिए पड़ा क्योंकि जो कार्लोस जस्टियानो चगास के नाम पर इसे डब्ल्यू एच ओ ने अप्रूवल दिया हुआ है। याद रखना ब्राजील में 1909 को इस बीमारी का पहला रोग देखा गया था। ये क्या प्रोटोजोअन डिसीज है जो ट्राइटोमिन में मौजूद होता है, तो प्रोटोजोअन पैरासाइट से क्या है, ये आपका चगास डिसीज होता है। तो डेट याद रख लेंगे, पहली बार मनाया गया था रिसेंट में, उसके बाद याद रखेंगे ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे इस बात को ध्यान रखना है। आगे हम देखते हैं कि नेक्स्ट क्या है।
नेक्स्ट है यहाँ पे world haemophilia day. Haemophilia day जो है 17 अप्रैल को है, 17 अप्रैल को मनाया जाता है। तो हीमोफीलिया क्या है ये भी एग्जाम में पूछा जा चुका है। जब आपको चोट लगती है तो ब्लीडिंग होता है, खून बहता है, कुछ समय बाद क्या है वो ब्लड वहां पे क्या होती है, बहना बंद हो जाता है क्योंकि ब्लड की क्लॉटिंग हो जाती है, रक्त का थक्का जम जाता है। बट ऐसे रोगी या ऐसे पर्सन जिसमें क्या होती है, एक बार चोट लग जाती है और खून बिल्कुल नहीं जम पाता, तो चोट नहीं लगने के बाद जो है वो खून लगातार बह रहा है, थोड़ा सा पिन भी चुभो दिया गया हो तो उसके बाद ब्लीडिंग इतना तेजी से वो बढ़ने लगता है कि वो रुकता ही नहीं है। मतलब यहाँ पे आप हीमोफीलिया वो डिसीज होता है जिसमें कि आप देखते हैं कि ब्लड क्लॉटिंग या रक्त का थक्का नहीं जम पाता, और ये एक अनुवांशिक डिसीज है। तो याद रखना दो महत्वपूर्ण बातें, 17 अप्रैल को जो है वर्ल्ड हीमोफीलिया डे मनाया जाता है, ये सब डब्ल्यू एच ओ के द्वारा इनिशिएटिव स्टार्ट किया गया है, ठीक है, इसलिए ये डेट आपके लिए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होते हैं। तो 17 अप्रैल को वर्ल्ड हीमोफीलिया डे। दूसरा कि हीमोफीलिया एक ऐसा डिसीज होता है जिसमें कि आप देखते हैं कि ब्लड की क्लॉटिंग नहीं हो पाती, थोड़ी सी चोट लगने पर भी आपको हॉस्पिटल के दौरे मारने पड़ते हैं क्योंकि यहाँ पे ब्लड का क्लॉटिंग नहीं होने पर लगातार जो है खून बहते रहता है, ठीक है। तो ये बातें याद रखेंगे। और तीसरा कि एक अनुवांशिक डिसीज है, जेनेटिकली वो इनहेरिट होता है, एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में वो चला जाता है, ठीक है। इसके बाद देखते हैं Current affairs में एक और महत्वपूर्ण बातें, आ, जैसे कि एक बात है यहाँ पे देख रहे हैं कि Pinaka M K one rocket system का राजस्थान के पोखरण में सफल परीक्षण। पिनाका जानते हैं? पिनाका भगवान शंकर के उसके उनके जो है धनुष का नाम है, तो धनुष का नाम क्या है? पिनाका। तो Pinaka M K one rocket system E P R S का जो एक ई पी आर एस एक नई टेक्नोलॉजी है, बेसिकली इसका संबंध है डी आर डी ओ से। D R D O defence research and development organisation, जिसका हेडक्वार्टर दिल्ली में है, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ अंठावन में हुई थी। अब यहां पे देखते क्या है कि ई पी आर एस क्या है, तो इनहेंस पिनाका रॉकेट सिस्टम, यानी कि उसका उन्नत संस्करण है, एक एडवांस वर्जन है किसका? पिनाका का। पिनाका क्या है? पिनाका एक देखते हैं एक मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर है। तो मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर का नाम क्या है? पिनाका। आपको एग्जाम में पूछा गया है, कई दफा पूछा जा चुका है डिफरेंट एग्जाम में। क्या है? मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर है, अलग अलग यहाँ पे रॉकेट की लॉन्चिंग होती है। यहाँ पे उसके बारे में डिटेल भी कुछ स्टैटिक पार्ट पढ़ेंगे, पहले इस पार्ट को कवर कर लेते हैं। इसमें क्या है, जो ई पी आर एस टेक्नोलॉजी है, ये ई पी आर एस टेक्नोलॉजी का जो है यहाँ पे सक्सेसफुली क्या है, यहाँ पे टेस्टिंग किया गया है, जिसमें हम देखते हैं कि ये ई पी आर एस टेक्नोलॉजी क्या होती है कि जब समय-समय पर देखते हैं नई-नई प्रकार की टेक्नोलॉजी का जब इनोवेशन होता है, उसकी जब हम देखते हैं, आ, उसको किसी नए प्रकार के टेक्नोलॉजी को किसी में शामिल करना होता है, किसी नए इंस्ट्रूमेंट में, नए प्रकार के वेपन में, तो उसका हम टेस्टिंग करते हैं। तो ये EPRS जो है इसका एक उन्नत या एडवांस वर्जन है, बस इतना याद रखें। और इसमें कुछ अतिरिक्त जो है बातें हैं कि जो, जो युद्ध या वार के दौरान जो है बहुत सारी जो चुनौतियां आती हैं, उन चुनौतियों को पार पाने के लिए या उससे उसको टैकल करने के लिए हम नए नए प्रकार की टेक्नोलॉजी का हम प्रदर्शन करते रहते हैं, ताकि हमको प्रॉब्लम्स ना झेलना पड़े और आसानी से हम दुश्मन को हरा सकें। तो यहाँ पे देखिए कि ये जो टेक्निक है, पहले मैंने बताया इसका स्टैटिक पार्ट है, ये देखिए पिनाका सिस्टम रॉकेट सिस्टम एक मल्टी बैरल रॉकेट सिस्टम है जो भगवान शंकर के धनुष का नाम रखा गया है, ठीक है। इसे किसके द्वारा बनाया गया, तो आप ये अलग-अलग इनके जो है लैब होते हैं, डीआरडीओ के लैब हैं, जिसमें कि यहाँ दिया हुआ है आयुध अनुसंधान और विकास प्रतिष्ठान एआरडी, या यहाँ पे HEMRL। तो इतना कॉम्प्लिकेटेड होने की जरूरत नहीं, आप सीधा-सीधा एक लाइन में लिख सकते हैं it is developed by DRDO, क्योंकि डीआरडीओ के ही ये सब लैब हैं, भारत में अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग प्रकार के लैब हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा जो Pinaka multi barrel rocket launcher का जो सिस्टम का जो है डेवलपमेंट किया गया था, इसमें याद रखना डॉक्टर कलाम का जो है नेतृत्व था। डॉक्टर कलाम जब उन्नीस सौ तिरासी में, उन्नीस सौ तिरासी या 1980 के दशक में पहली बार भारत को रक्षा के क्षेत्र में या मिसाइल के क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनाने के लिए उन्होंने आईजीएमडीपी स्टार्ट किया था। IGMDP integrated missile development programme, ठीक है। उन्नीस सौ तिरासी से स्टार्ट किया हुआ ये प्रोग्राम 2008 में समाप्त हुआ जब हम अग्नि 5 मिसाइल बना लिए, जिसके अंतर्गत पृथ्वी, अग्नि, त्रिशूल, नाग और आकाश पांच महत्वपूर्ण मिसाइल बनाकर भारत को मिसाइल के क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनाने का योगदान डॉक्टर कलाम ने दिया था। इनका साथ दिए थे डॉक्टर टेसी थॉमस ऐसे और कई सारे साइंटिस्ट ने। डॉक्टर टेसी थॉमस का नाम इसलिए उल्लेख कर रहा हूं कि वर्तमान में अगर देखें तो अग्नि सीरीज के जो और एडवांस टाइप के मिसाइल बनाए जा रहे हैं उसमें डॉक्टर टेसी थॉमस का योगदान है, वही लीड कर रहे हैं, इसलिए उनको अग्निपुत्री कहा जाता है या मिसाइल वुमेन कहा जाता है। जैसे कि डॉक्टर कलाम को मिसाइल मैन कहा जाता है क्योंकि वो मिसाइल के क्षेत्र में भारत को आत्मनिर्भर किए थे। तो वहां पे याद रखना उसी 80 के दशक में हम देखते हैं कि बहुत सारे और भी ऐसे रक्षा उत्पाद बनाने के क्षेत्र में कदम रखा गया, जिसके अंतर्गत आप देखते हैं यहाँ पे जो 1980 के दशक में इसे स्टार्ट किया गया था। और याद रखना 1990 के दशक में पिनाका मार्क वन का हम सफल प्रक्षेपण किए थे और भारत और पाकिस्तान का जब वॉर हुआ था करगिल वॉर 1999 में, तो इसी पिनाका मार्क वन का यूज किया गया था। हम ये EPRS जो है वो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है जिसमें कि आप, आप देखेंगे उसका और ज्यादा एडवांस वर्जन है, लेकिन इसका जो बेसिक वर्जन है उसको कारगिल युद्ध में यूज किया गया था।
याद रखेंगे इसे, ठीक है। अब यहाँ पे देखते हैं कि ये जो होता है रॉकेट लॉन्चर की सबसे खास बात, ओनली 44 सेकंड में 12 रॉकेट दाग सकता है। तो आने वाले समय में हम ये जो रॉकेट के नंबर्स हैं इसे और बढ़ा लेंगे और ये सेकंड जो देख रहे हैं 44 सेकंड वो और कम हो जाएगा, मतलब ये हमारा जो है और ज्यादा एडवांस वर्जन हो जाएगा, ठीक है। इस बात को बस याद रखेंगे, ठीक है। पिनाका का जो है अलग-अलग रेंज है, रेंज उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आप चाहें तो ये नोट कर सकते हैं। याद रखना भारत का अपना खुद का नेविगेशन सिस्टम है, इसे आप क्या कहते हैं, I R N S S कहते हैं। इसके द्वारा क्या है, अब यहाँ पे इसे आ, जोड़ दिया गया है और ऐसा होगा आने वाले समय में इसमें भी दागो और भूल जाओ वाली यानी फायर एंड फॉरगेट वाली जो है टेक्नोलॉजी इसमें इन्वॉल्व हो जाएगी कि एक बार लॉन्च करें उसे ढूंढ के मारेगा दुश्मन जहां पे भी हो। तो अगर हम ऐसा कर लेते हैं तो आने वाले समय में ये इसका और एडवांस वर्जन हो जाएगा, इसका रेंज भी हम बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो ये बातें आपको याद रखनी है। आगे देखते हैं Current affairs में नेक्स्ट पार्ट। तो नेक्स्ट पार्ट यहाँ पे देखिएगा कि मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस, ठीक है, international day of human space flight 12 April को मनाया जाता है, ठीक है। तो 11 से 17 अप्रैल के बीच में एक और डेट आ गया है 12 अप्रैल। तो ये क्यों इंपॉर्टेंट है याद रखना, इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी देखें या भारत के स्तर पर भी देखें, अभी जो अंतरिक्ष में मानव मिशन को लेके बहुत बड़ी-बड़ी प्रोजेक्ट चल रहे हैं, जिसमें कि भारत का भी अपना एक प्रोजेक्ट है जिसे गगनयान कहते हैं। तो कुछ बातों को समझेंगे, पहले इस पार्ट को समझते हैं कि आ, देखते हैं। सबसे पहले याद रखना, अंतरिक्ष में ऐसा कौन सा देश पहली बार गया था अगर आपको पूछा जाए तो रशिया है। उन्नीस सौ सत्तावन में हम वहां गया था स्पुतनिक फर्स्ट में, आपको याद हो रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इसका टाइमलाइन लिख देता हूँ। टाइमलाइन यहाँ पे याद रखिएगा, 1957 में सबसे पहले गया था स्पुतनिक फर्स्ट, स्पुतनिक फर्स्ट गया था। स्पुतनिक फर्स्ट जो है अंतरिक्ष में किसी भी देश के द्वारा किया गया पहला प्रयास था, ठीक। इसके बाद याद रखेंगे एक फीमेल डॉग गई थी, जिसमें आप देखते हैं लाइका नाम की एक फीमेल डॉग गई थी, वो स्पुतनिक 2 में गई थी। इसके बाद यहाँ पे आते हैं यूरी गागरिन साहब, जो देखते हैं किसमें गए हुए थे, वो था वोस्टक फर्स्ट, वोस्टक फर्स्ट में गए थे। ये क्या है, एक स्पेस क्राफ्ट था। तो किसी भी मानव के द्वारा, मनुष्य के द्वारा अंतरिक्ष में पहला जो प्रयास था वो क्या था, वो वोस्टक 1 के द्वारा यूरी गागरिन का था। वो क्या है, एक रशियन लाइक व्यक्ति थे, याद रखेंगे इसे। अब यहाँ पे वो डेट क्या है कि याद रखना कि 12 अप्रैल का ही दिन था, 12 अप्रैल 1961, इसलिए 12 अप्रैल को क्या मनाया जाता है, मानव उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। याद रखेंगे कि यहाँ पे हम देखते हैं कि उन्नीस सौ सत्तावन में पहले मानव निर्मित उपग्रह स्पुतनिक फर्स्ट को अंतरिक्ष में भेजा गया था और बारह अप्रैल उन्नीस सौ इकसठ को जो है यूरी गागरिन को फाइनली वहां पे भेजा गया था। ये बातें याद रखेंगे। आप राकेश शर्मा जो देखते हैं, किसी पहले ऐसे भारतीय के द्वारा जो अंतरिक्ष में प्रयास किया गया था या गए थे, तो राकेश शर्मा उन्नीस सौ चौरासी में गए थे, ये आप याद रखेंगे। ठीक, तो अब इतना जान रखें तो काफी है इसके बारे में। बस ये भारत का जो गगनयान है ये प्रोजेक्ट जान लें थोड़ा सा। भारत का गगनयान प्रोजेक्ट जो है भारत का पहला मानव मिशन होगा। भारत का पहला मानव मिशन जो है वर्ष दो हज़ार बाईस के अंत तक छोड़ा जाना प्रस्तावित है। ठीक है, समय समय पर इसके डेट वगैरह में बदलाव भी हो रहे हैं, लेकिन फिलहाल के हिसाब से उसमें तीन महत्वपूर्ण ऐसे लाइक चरण होंगे, स्टेजेस होंगे, जिसमें कि हम देखते हैं पहला दो होगा वो अनमैंड होगा, पहला जो है बिना मानव के जाएगा, और एक, एक कहना चाहिए व्योम मित्र नाम की एक ह्यूमनाइड है, हाफ ह्यूमनाइड है कह सकते हैं, व्योम मित्र नाम का एक रोबोट जाएगा। ये व्योम मित्र, व्योम मतलब अंतरिक्ष आकाश होता है, मित्र यानी कि फ्रेंड। तो यहाँ पे व्योम मित्र क्या होगा, एक रोबोट जाएगा, दो इसके अटेम्प्ट होंगे, उसके बाद दो अटेम्प्ट आने के बाद रिव्यू किया जाएगा, और तीसरी बार में जो है वहां पे मानव यात्री जाएंगे, जिसमें कि तीन सदस्य फिलहाल अभी जाने वाले की स्थिति में ट्रेनिंग ले रहे हैं। अब यहाँ पे याद रखेंगे कि संयुक्त राष्ट्र महासभा ने बारह अप्रैल दो हज़ार ग्यारह को अंतरिक्ष, मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाने के लिए एक प्रस्ताव पारित किया था। ये अभी रिसेंट से स्टार्ट हुआ है, याद रखेंगे। बस, बस इतना यहाँ पे याद रख लें, काफी है। इसके बाद आगे देखते हैं, आगे देखते हैं कि, अ, like next one that is about the Pokhran में anti tank guided missile Helina के का सफलतापूर्वक परीक्षण। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट और बहुत ही एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट इंटरेस्टिंग पॉइंट बता रहा हूं। आपने नाम सुना होगा नाग। नाग क्या है? नाग क्या है? एक एंटी टैंक मिसाइल है। क्या है? एक एंटी टैंक मिसाइल है जो कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो यहाँ पे तीन नाम मैं आपको बताऊंगा, याद रखेंगे। पहला नाम है यहाँ पे नाग, आपने देखा। दूसरा नाम है यहाँ पे हेलिना, जिसका उल्लेख किया गया है, तो हेलिना, हेलिना। उसके बाद लिखते हैं नामिका, नामिका, ठीक है। और तीसरा नाम है ध्रुवास्त्र। ये तीनों एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अब तीनों के बारे में कुछ फैक्ट समझिएगा। ये क्या है? बेसिकली हेलिना, हेलिना हेलीकॉप्टर से लॉन्च किया गया नाग मिसाइल। तो यहाँ पे क्या देखते हैं, हेलीकॉप्टर से जो लॉन्च किया जाएगा वो नाग मिसाइल क्या है, हेलिना है, ठीक है। और वैसे ही देखते हैं, मतलब नाग मिसाइल के ही टाइप है। इसके बाद देखते हैं Nag missile carrier, N I M I C A, N A M I C A, तो नाग मिसाइल कैरियर, ठीक। तो नामिका क्या है, नाग मिसाइल से ही संबंधित है, इसका करियर है जो स्थल पे यानी कि लैंड पे अगर आपको नाग मिसाइल ले जाना है तो आपको नामिका की मदद चाहिए ही होगी, ठीक है। और वैसे ही देखते हैं आप ध्रुवास्त्र, इसका क्या है, नाग मिसाइल का एयरफोर्स वर्जन है। तो वायुसेना वर्जन क्या है? ध्रुवास्त्र। यहाँ पे नाग मिसाइल कैरियर क्या है? नामिका। और वहां पे हेलीकॉप्टर से जो लॉन्च किया जाने वाला आ, नाग मिसाइल है उसका नाम है हेलिना। तो अब क्या है, कौन कौन से हेलीकॉप्टर हैं? दो टाइप के हेलीकॉप्टर हैं। एक होता है ध्रुव, जो महत्वपूर्ण हेलीकॉप्टर ध्रुव, और दूसरा होता है रुद्र, ठीक है, जिसमें कि एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर का नाम क्या है? ध्रुव है। और जो है एडीएच के द्वारा, एक और एजेंसी के द्वारा डेवलप किया गया जो हेलीकॉप्टर उसका नाम है रुद्र। जैसे कि हाल लिखा हुआ है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा डेवलप किया गया ध्रुव। और वैसे एडीई, ठीक है, तो यहाँ पे एडीई के द्वारा डेवलप किया गया है रुद्र, ठीक है। थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा तो बिल्कुल अपडेट कर लें। ये पांच नाम जो बता रहा हूं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ा इंपॉर्टेंट है, और इसमें रिलेटेड जो फैक्ट है उसे समझिएगा कि ये जो आपका anti tank guided missile Helina है उसका हम फिर से टेस्ट इसलिए किए कर रहे हैं क्योंकि समय समय पर अभी मैंने बताया कि जब हम नई प्रकार की टेक्नोलॉजी को लॉन्च करने वाले होते हैं तो उसका लॉन्चिंग के पहले हम देखते हैं उसका सक्सेसफुली क्या है, टेस्टिंग करते हैं। तो टेस्ट बार बार इसलिए किया जाता है कि नई प्रकार की टेक्नोलॉजी को उसमें शामिल करके उसका रियल में परीक्षण किया जाता है कि ये वर्किंग है या नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे इस बात को समझ में आ गई आपको। तो यहाँ पे यहाँ पे देखें कि विकसित ये थर्ड जनरेशन की ऐसी डीआरडीओ के द्वारा मिसाइल है हेलिना, जिसमें आप देखते हैं कि फायर एंड फॉरगेट वाला यानी दागो और भूल जाओ वाला टेक्नोलॉजी पहले इसमें शामिल नहीं था, अब वो टेक्नोलॉजी इसमें शामिल कर लिया गया है। तो अब ये बहुत ही इंटरेस्टिंग पार्ट है कि यहाँ पे देख रहे हैं कि ये जो है नाग मिसाइल को लॉन्च कर रहे हैं, तो नाग मिसाइल को क्या आप सरफेस से थल सेना भी यूज कर सकती है, आर्मी भी यूज कर सकती है, उसे हेलीकॉप्टर से भी लॉन्च कर सकते हैं, उसे आप अब लाइक मिसाइल के तौर पर एयरफोर्स के द्वारा भी लॉन्च किया जा सकता है, जिसके अलग अलग वर्जन यहाँ पे हैं, ठीक। अब यहाँ पे देखेंगे किसके द्वारा डेवलप किया गया था, डीआरडीओ के द्वारा डेवलप किया गया था, जिसमें डीआरडीओ के अलग अलग लैब हैं, जिसमें एक लैब यहाँ पे डीआरडीएल देख रहे हैं, इसका फुल फॉर्म रक्षा अनुसंधान और विकास प्रयोगशाला, ठीक है, defence defence research and development lab, तो ये क्या है आपका डीआरडीएल, ठीक। बस इतना याद रखेंगे। और ये इसकी खास बात, दिन रात किसी भी समय इसे लॉन्च किया जा सकता है। अच्छी बात ये है कि जो हमारे हेलीकॉप्टर्स हैं, ध्रुव रुद्र जैसे चीजें हेलीकॉप्टर्स हैं, जो काफी एडवांस हेलीकॉप्टर हैं, यहाँ पे ऑलरेडी लिखा हुआ है एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर ध्रुव, तो उसके द्वारा लॉन्च किया जा सकेगा, तो भारत की रक्षा शक्ति और बढ़ेगी। इसका पूरा श्रेय जो होता है डीआरडीओ के साइंटिस्ट को जाता है। अब यहाँ पे देखते हैं, इसमें जब भी जो नाग मिसाइल होता है वो दो टाइप का अटैक करता है, या तो डायरेक्ट अटैक करेगा लाइक ये वाला पाथवे आप देख रहे हैं, या दूसरा होगा कि ये एक टाइप वन हो जाएगा, ऐसा अटैक करेगा, या फिर आप देखते हैं इस वाले पाथवे में टॉप पे जाएगा और फिर नीचे जाएगा, ठीक है। मतलब एक बैलिस्टिक पाथवे जैसा बन रहा है, ये क्या है, बैलिस्टिक परिपथ जैसे बन रहा है। तो डायरेक्ट हिट मोड मतलब सीधा अटैक करना, और टॉप अटैक मोड मतलब पहले ऊपर जाएगा और फिर ग्रेविटी का यूज करके सीधा अटैक करेगा। तो ये क्या है, आपका टॉप अटैक मोड है, ठीक है। बस इतनी टेक्नोलॉजी आप जरूर जानें, क्योंकि ये आपके भारत का इंडिजिनस है, स्वदेशी टेक्नोलॉजी है। ये एग्जाम में इसी टाइप के क्वेश्चंस आने वाले समय में पूछे जाएंगे, क्योंकि ये इंडिजिनस टेक्नोलॉजी है। नाउ आप देख रहे हैं बटरफ्लाई को, बटरफ्लाई बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, बायोडाइवर्सिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से होता है, और किस संदर्भ में इंपॉर्टेंट होता है, ये भी पॉलिनेशन या परागण करने में बहुत मदद करता है। परागण या पॉलिनेशन क्या होता है तो उसे भी हम समझेंगे, लेकिन यहाँ पे देखिएगा कि मैं दो महत्वपूर्ण बातें बताने वाला हूँ। ये महत्वपूर्ण बातें हैं बेसिकली बटरफ्लाई के बारे में और दूसरा हनी बी के बारे में, मधुमक्खी के बारे में। लेकिन पहले इसे हम कवर कर लेते हैं। पहला पार्ट है यहाँ पे कि पामकिंग नाम का एक जो बटरफ्लाई है, पहली बार जो है लंबे समय बाद पहली बार दिखा है, तमिलनाडु में पहली बार दिखा हुआ है। ये बहुत ही दुर्लभ, बहुत ही रेयर दिखने वाली पामकिन जो है बटरफ्लाई है, जो भारत में 1500 लगभग जो है बटरफ्लाई की प्रजातियां पाई जाती हैं, उसमें तमिलनाडु में पाई जाने वाली 321वें नंबर की प्रजाति है। इस टाइप के एग्जाम आने वाले यूपीएससी, पीएससी या डिफरेंट अलग-अलग राज्य स्तरीय एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, क्योंकि ये कोई आम बटरफ्लाई नहीं है, इसका कुछ इंपॉर्टेंस है, वो इंपॉर्टेंस को समझिए, ठीक है। पामकिन की उपस्थिति ब्रिटिश एरा में 1891 में पहले बार फर्ग्यूसन के द्वारा, ब्रिटिश वैज्ञानिक के द्वारा इसे देखा गया था। उसके बाद देखिए पूरी सदी बीत जाने के बाद 2007 में भारत में देखा गया था। अब यहाँ पे तमिलनाडु में देखा गया है। तमिलनाडु में देखा गया तो ये क्या है, बेसिकली याद रखें कि भूरे गहरे रंग की वुडी कलर का ये क्या है आपका बटरफ्लाई है, जिसे देखा गया रिसेंटली में। और कहाँ देखा गया, भारत के पश्चिमी घाट में देखा गया। पश्चिमी घाट में आपको पता है बायोडाइवर्सिटी पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट जोन होता है। यहाँ पे क्या है, चार हॉट स्पॉट में वेस्टर्न घाट भी शामिल है। तो पहला एक हॉट स्पॉट जोन में है जहाँ पे बायोडाइवर्सिटी रिच होती है। दूसरा और क्या है कि वेस्टर्न घाट एक ऐसा जोन है जहाँ पे दो दो क्या है बायोस्फीयर रिजर्व, तेरह नेशनल पार्क और बहुत सारे ऐसे सेंचुरी अवेलेबल हैं। तो भारत के मैप में आप गोवा से, गुजरात से नीचे नीचे आप तमिलनाडु केरला तक देखेंगे तो पूरा वेस्टर्न घाट का कंप्लीटली पार्ट आता है, जो आपके एग्जाम में कई बार पूछे जाते हैं। तो याद रखना भारत का एक, एक चार हॉट स्पॉट, बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट या जैव विविधता तप्त स्थल में से एक वो शामिल है। दूसरा यहाँ पे देखते हैं कि ये यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल है, कौन से, नेचुरल वाले साइट में, ठीक है, जिसमें कि 40 साइट है टोटल, जिसमें कि आप देखते हैं 7 जो है नेचुरल साइट है, एक जो है मिक्स साइट है, और बाकी जो है आप देखते हैं थर्टी टू जो है वो आपके कल्चरल साइट्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पे thirty two plus seven plus one, ठीक है, यहाँ पे फोर्टी जो है इसके यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं। तो यहाँ पे इस वर्ल्ड हेरिटेज साइट, मतलब आप मोटा मोटा आप इस बात को कंक्लूड कर पा रहे होंगे कि ये वेस्टर्न घाट भारत में एक ऐसा जोन है जहाँ पे डाइवर्सिटी बहुत ज्यादा रिच है। तो बायोडाइवर्सिटी रिच है तो अपने आप में वो इंपॉर्टेंट पार्ट हो जाता है, और वहां पे इस टाइप की जो बटरफ्लाई का मिलना एक और, और अच्छा संकेत होता है। देखिए जो फैक्ट है इससे रिलेटेड इस बात को समझिए कि ये जो बटरफ्लाई है Bharat, Myanmar, China, Malaysia, Thailand, Indonesia जैसी जगहों में मिलता है। अब भारत में लंबे समय बाद ये मिला है, इसका मतलब ये है कि वो किसी जगह से माइग्रेट करके आया होगा या भारत को एक अनुकूल, लाइक भारत का वेस्टर्न घाट को एक अनुकूल अब लाइक अपना हैबिटाट या आवास बनाया होगा, ठीक है। यहाँ पे एक और महत्वपूर्ण बात आपको समझना है, क्या आप जानते हैं जो मैं फैक्ट बताने वाला था कि बटरफ्लाई और हनी बी यानी कि मधुमक्खी का क्या रोल है इकोनॉमी में। तो यहाँ पे इकोनॉमी में क्या रोल है यहाँ पे समझें। सबसे पहले ये परागण में हेल्प करती हैं दोनों ही, जिसमें कि आप बटरफ्लाई के बारे में याद रखेंगे कि एक फूल से दूसरे फूल, दूसरे से तीसरे, ऐसे कई सारे फ्लावर्स में वो बैठती है और उसका जो है अब लाइक उसका रस को जो है वो सक करती है। अब एक फूल से दूसरे फूल जाने के दौरान क्या है, पॉलिनेशन या परागण की क्रिया होती है जो किसी भी प्लांट में या पौधे में उनके रिप्रोडक्शन का एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, ठीक है, प्रजनन का एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, ठीक है, ताकि वहां पे लाइक जब यहाँ पे पराग, परागण हो जाता है तो उसके बाद उसकी डाइवर्सिटी या उसकी विविधता बढ़ जाती है, क्योंकि नेक्स्ट जनरेशन वहां पे आ जाएगा। नेक्स्ट जनरेशन कैसे आएगा भाई, रिप्रोडक्शन पार्ट है तो नेक्स्ट जनरेशन तो आना ही है। तो नेक्स्ट जनरेशन आएगा तो इस प्रकार किसी क्षेत्र में किसी फ्लावर की इतनी सारी डाइवर्सिटी का बढ़ने का रीजन क्या है, ये परागण होता है। तो परागण नेचुरल पार्ट है, हम अलग से उसको नहीं करते। तो यहाँ पे जो नेचुरल पार्ट है, एक जगह से दूसरी जगह फ्लावर्स इस टाइप से उनकी डाइवर्सिटी बढ़ना, डिफरेंट टाइप की प्लांट्स की डाइवर्सिटी बढ़ना, वो कारण क्या है, ये सब चीजें होती हैं। अब इसमें क्या है कि बटरफ्लाई भी हेल्प करता है, हनी भी या मधुमक्खी भी हेल्प करता है। हनी बी के बारे में याद रखेंगे कि पूरे इकोनॉमी को 500 करोड़ से भी ज्यादा की हनी जो है ये because of honey bee के द्वारा मिलता है। उसके द्वारा क्या है, उनके योगदान के कारण जो है 500 करोड़, कैन यू बिलीव, इतना बड़ा डेटा क्या है कंट्रीब्यूशन करता है, इतना बड़ी इकोनॉमी का में कंट्रीब्यूशन होता है हनी बी का, वो भी निस्वार्थ तरीके से। ये बातें आप समझ पा रहे हैं। तो नेचुरल नेचर में क्या है, जब डिफरेंट टाइप की फ्लोरा फौना बने रहेंगे तो उसका फायदा क्या होता है, इकोसिस्टम का होगा, और इकोसिस्टम की सर्विसेज को ही तो हम यूज करते हैं।
इकोसिस्टम से प्राप्त होने वाली सेवाएं तो हम ले पाते हैं, तभी हम जिंदा हैं, अदरवाइज कोई भी एनिमल स्पीसीज जो है अब या कोई भी दूसरे स्पीसीज एक दूसरे पर वो अब लाइक वो उनके सर्वाइवल पे क्वेश्चन मार्क उठ जाता। तो ये अगर स्टेबल इकोसिस्टम है तो सभी टाइप की फ्लोरा फौना, जंतु वनस्पति वहां पे वो व्यवस्थित होंगे, वो अपनी लाइफ साइकिल बहुत आसानी से चलाएंगे, जिसका फायदा सभी स्पीसीज को मिलता है। तो बस ये बातें याद रखेंगे। अब नेक्स्ट पार्ट याद देखते हैं यहाँ पे कि ये है अबाउट बेसिकली वॉर का। आपका देख रहे हैं कि रशिया और यूक्रेन के बीच में वॉर चल रहा है और इसमें बहुत सारे नए नए टेक्निक टाइप के आप वेपन जो है यूज किए जा रहे हैं, जिसमें कि आपने प्रीवियस, हमने प्रीवियस सेशन में अलग-अलग प्रकार की बॉम्ब, अलग-अलग प्रकार की टेक्निक, जिसमें कि आपने वैक्यूम बम जैसी चीज़ें हमने पढ़ रखी है। तो प्रीवियस सेशन में जैसे हमने पढ़ा था वैसे ही एक पार्ट है कि रशिया का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, आ, उसका नाम है मस्कवा, एक क्या है, एक युद्धपोत है और बेसिकली क्या है, एक मिसाइल क्रूजर है। तो मिसाइल क्रूजर कहाँ पे स्थित है? ये है काला सागर या ब्लैक सी। ब्लैक सी के बारे में जानते हैं? ब्लैक सी में क्या है, ऑक्सीजन की कमी होती है और जब सर्दी देखते हैं, सर्दियों में यहाँ पे ये पानी जो होता है पूरा काला हो जाता है, इसी कारण यहाँ पे देखते हैं इसे ब्लैक सी कहते हैं। तो ब्लैक सी में क्या है, एक क्रूजर या एक युद्धपोत या सरफेस वारशिप क्या है, तैनात है, जिसका नाम है मस्कवा। तो मस्कवा जो है मास्को, मॉस्को जो है वर्ड से आ, जो है लिया गया है। तो बेसिकली वो क्या है, न केवल ब्लैक सी के आसपास जो है देशों को, देशों से रशिया की रक्षा करता है, बल्कि अपना कोस्ट की भी रक्षा करता है, तट की रक्षा करता है। और पूरा जो प्रोटेक्शन है वो बड़े लार्ज स्केल पे होता है, क्योंकि यहाँ पे देख पा रहे हैं ये अत्यधिक प-, परिभ्रमण त्रिज्या, मतलब ये बड़े रेडियस पे ये प्रोटेक्शन देता है किसके, इस ब्लैक सागर से रिलेटेड सभी आसपास के देशों से रशिया को। तो यहाँ पे वहाँ पे तैनात है मस्कवा, जिसको क्या है यूक्रेन का नेपच्यून जो एक एंटी शिप क्रूज मिसाइल है उसको क्या है डिस्ट्रॉय कर दिया है, उसका एक काफी सारा पार्ट को है वो डैमेज कर दिया है। ठीक है, तो बस इतना याद रखें, नेपच्यून क्या है, एंटी शिप क्रूज मिसाइल है, और जो किसको डिस्ट्रॉय किया हुआ है, ये किया हुआ है मस्कवा नाम का एक जो है देखते हैं मिसाइल क्रूजर, या फिर कहें एक बड़ा जो है सरफेस वॉरशिप क्या है, सतह युद्धपोत था, इसको क्या है ये डैमेज किया हुआ है। तो इससे रिलेटेड कुछ फैक्ट देखिएगा। ब्लैक सी देख रहे हैं, काला सागर, तो काला सागर क्या है, काला सागर को मैंने बताया, बताया यहाँ पे कि ये इसकी स्थिति कहाँ पे, थोड़ा देखें इसकी स्थिति, ब्लैक सी की स्थिति है कि अगर हम पूरा जो एशिया कंटिनेंट है, पूरा एशिया महाद्वीप है, इसके आप अब पश्चिमी भाग पे देखिए तो पश्चिमी भाग और यूरोप का पूर्वी भाग, वो दोनों के बीच में कौन है? यहाँ पे ब्लैक सी या काला सागर है। अब इसके बारे में याद रखेंगे, इसके जो तटीय जो कंट्री है ये एग्जाम में पूछा जाता है, क्योंकि कोई भी जगह अगर न्यूज में है तो उससे रिलेटेड, उसके आसपास से रिलेटेड सभी फैक्ट पूछे जाते हैं, इसीलिए हम अलग-अलग पॉइंट को निकाल निकाल के उसका स्टैटिक पार्ट पढ़ रहे हैं, ठीक है, जो कि डायनामिक के साथ साथ हमको स्टैटिक भी कवर करना है। तो अगर आप देखेंगे ब्लैक सी के चारों तरफ देखते हैं कौन कौन से तटीय राज्य हैं, हालांकि ये आपकी ज्योग्राफी का पार्ट है लेकिन फिर भी इसे आप देख लेंगे स्ट्रैटेजिकली। तो देखते हैं क्या रूस है, उसके आसपास क्या देखते हैं उसके तटीय राज्य, अ, कंट्री में दूसरा यूक्रेन, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखते हैं क्या है आपका तुर्की या टर्की, उसके बाद देखते हैं यहाँ पे जॉर्जिया, जॉर्जिया, रोमानिया और बुल्गारिया, रोमानिया और फिर बुल्गारिया। तो ये छह प्रमुख देश हैं बड़े-बड़े, ठीक है, बुल्गारिया, ठीक है, याद रखेंगे, ठीक है। आपका Russia, Ukraine, Turkey, Georgia, Romania, Bulgaria, ये प्रमुख जो है वहां पे उस ब्लैक सी के चारों तरफ क्या है, अपना क्या है कंट्री का उनका तट जो है उनका कोस्ट को शेयर करते हैं। तो बस यहाँ पे बस इतना ही याद रखेंगे। कौन सा आपका नेपच्यून एंटीशिप क्रूज मिसाइल है, मस्कवा क्या है एक बड़ी सतह वाला सरफेस वॉरशिप है, यानी कि एक मिसाइल क्रूजर है। और यहाँ पे क्या देखते हैं कि, अ, लाइक ये जहाज रोधी क्रूज मिसाइल यहाँ से लॉन्च किए जा सकते हैं, जो 300 किलोमीटर की सीमा में सभी नौसैनिक जहाजों को नष्ट करने में सक्षम है, इसलिए इसका रेडियस काफी बड़ा है, मैंने बताया। तो बस इतना याद रखेंगे और ये कंट्री का नाम याद रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि पहली बार ये रिपोर्ट पब्लिश की गई है बाय नीति आयोग। नीति आयोग, नीति आयोग की स्थापना कब हुई थी? योजना आयोग को अब रीनेम करके पंद्रह अगस्त दो हजार, पंद्रह अगस्त 2015 को ये क्या है, इसे जो है लॉन्च किया गया था, स्टार्ट किया गया था, नॉट लॉन्च, इसे स्टार्ट किया गया था। पहले इसके पहले योजना आयोग था, प्लानिंग कमीशन था। तो ये इसके द्वारा क्या है, राज्य और राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों के लिए जलवायु सूचकांक, ऊर्जा और जलवायु सूचकांक, state energy and climate index S C I, S E C I, ठीक है, एस ई सी आई का नाम याद रखेंगे क्योंकि पहली बार ये रिपोर्ट पब्लिश किया गया था, इसके पहले कभी भी रिपोर्ट ये पब्लिश नहीं की गई है। तो याद रखेंगे भारत के कुछ कमिटमेंट है टू द ग्लोबल सिनेरियो, तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत के कुछ ऐसे महत्वपूर्ण, अ, लाइक ऑब्जेक्टिव है, उद्देश्य है जिसका कमिटमेंट भारत के द्वारा किया गया है। वो कमिटमेंट से लेके इस बार भी प्रश्न पूछे गए cgpsc में, आने वाले समय में भी पूछे जाएंगे, 100% गारंटीड। तो उस कमिटमेंट को मैं अभी बताऊंगा पांच अलग-अलग पॉइंट में, तो याद रखेंगे। अब यहाँ पे थोड़ा देखेंगे कि ये क्या है बेसिकली। पहला ये सूचकांक या इंडेक्स जो जारी किया गया है एस ई सी आई, State energy and climate index देखिए इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, जलवायु और ऊर्जा क्षेत्र में राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों द्वारा किए गए प्रयासों को ट्रैक करना। ठीक है, कि यहाँ पे देखते हैं जलवायु ऊर्जा के लिए राज्य और केंद्र शासित प्रदेश कर क्या रहे हैं, तो उसको ट्रैक करना इसका ऑब्जेक्टिव है। और इसके जो मापदंड है वो छह मापदंड है। ये छह मापदंड क्या क्या है, जिसमें देखेंगे जलवायु परिवर्तन और स्वच्छ ऊर्जा के लिए, क्लीन एनर्जी के लिए भारत के लक्ष्यों को पाने के लिए छह मापदंड डिसाइड किए गए हैं। जिसमें देखते हैं कि छह मापदंड में क्या है, डिस्कॉम विद्युत कंपनी के द्वारा प्रदर्शन क्या है। ठीक है, यहाँ पे जो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी, डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी किसका, विद्युत का, इलेक्ट्रिसिटी का, उसको डिस्कॉम कहते हैं। तो उसका क्या है, यहाँ पे प्रदर्शन चेक करना है ना। और यहाँ पे देखते हैं कि सामर्थ्य, पहुंच और ऊर्जा की विश्वसनीयता, ठीक है, आपकी जो कैपेसिटी है और आपकी जो क्रेडिबिलिटी है एनर्जी की, कितना ज़्यादा वहाँ पे आप देख रहे हैं, कितना ज़्यादा आप क्रेडिबल है, कितना आपकी विश्वसनीयता है। क्लीन एनर्जी पर आपकी क्या इनिशिएटिव है, जैसे कि आप देख रहे हैं ऊर्जा दक्षता, कितना आपकी आप जो है एनर्जी एफिशिएंसी है, पर्यावरणीय स्थिरता, आपके Environmental में कितना सस्टेनेबिलिटी है, कितना यहाँ पे नेक्स्ट जो है आप क्या क्या नई इनिशिएटिव लिए हैं, नई पहल क्या क्या किए हैं। तो ये सभी क्या है, छह महत्वपूर्ण मापदंड हैं। तो इन छह मापदंडों के आधार पर पहली बार SECI के द्वारा इस प्रकार का क्या है, इंडेक्स या सूचकांक जारी किया गया है। ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। आने वाले समय में डेफिनेटली यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। अब यहाँ पे इसके जो उद्देश्य हैं ये वही चीजें हैं कि ऊर्जा पहुंच, खपत, ऊर्जा दक्षता, पर्यावरण की सुरक्षा में सुधार के प्रयासों पर रैंक होगा। ठीक है, राज्य स्तर पर यहाँ पे आसानी से क्लीन एनर्जी किस प्रकार मिलेगी, उसे चलाने में क्या मदद कर सकेंगे, ऊर्जा जलवायु के विभिन्न आयामों पर राज्य की क्या कंपटीशन है उसको प्रोत्साहित करेंगे ताकि हम ऊर्जा लक्ष्यों को पा सकें। अब वो जो पांच महत्वपूर्ण पॉइंट है जो एग्जाम में पूछे जाते हैं वो पॉइंट याद रखेंगे। ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, अलग से आपके लिए मैं लेकर रखा है। तो इस बॉक्स को देखिए, ये आपके आने वाले समय में एग्जाम में बहुत ज्यादा काम आने वाले हैं, पूछा ही जाएगा। जिसमें कि पहला पॉइंट देख रहे हैं, ये इस बार के cgpsc में पूछा गया था। ठीक, याद आ रहा है, 2030 तक भारत की गैर जीवाश्म ईंधन ऊर्जा मतलब अक्षय ऊर्जा, रिन्यूएबल एनर्जी को कितना बढ़ाएंगे, 500 गीगावाट तक बढ़ाएंगे। Point number one. Point number two, 2030 तक भारत जो है 50% एनर्जी किससे यूज करेगा, रिन्यूएबल एनर्जी से यूज करेगा। ठीक है, अक्षय ऊर्जा मतलब स्वच्छ ऊर्जा, क्लीन एनर्जी, जो एक बार जलने पर क्या है वो कभी वेस्ट नहीं देते और एक बार जो है उस आप उसको लगातार यूज कर रहे हैं, अक्षय, कभी भी उसका क्षय नहीं हो सकता, यानी कि वो मतलब हमेशा उसका भंडार जो है अनंत है, अथाह कह सकते हैं, जैसे कि सनलाइट।
जैसे कि आपका विंड एनर्जी या पवन ऊर्जा, ठीक है, तो ये कभी भी खत्म नहीं होगा, तो इसलिए इसको अक्षय ऊर्जा कहते हैं, ठीक है। तो सूर्य ऊर्जा, पवन ऊर्जा, ये सब क्या है, अक्षय ऊर्जा का एग्जाम्पल है। तो हम क्या करेंगे, ऊर्जा जरूरतों को 50% क्या है 2030 तक किससे पार करेंगे, प्राप्त करेंगे, रिन्यूएबल एनर्जी या अक्षय ऊर्जा से, नवीनीकृत ऊर्जा स्रोतों से, ठीक। और यहाँ पे देखते हैं कि 2030 तक भारत की अर्थव्यवस्था में कार्बन तीव्रता 45% तक कमी होगा, मतलब कार्बन एमिशन की बात कर रहा है। कार्बन की तीव्रता इंटेंसिटी सीधा सीधा इसका किसका रिलेशन है, इसकी इंटेंसिटी से रिलेशन है। तो यहाँ पे आप लाइक उसके उत्सर्जन से रिलेटेड है। तो यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि उसको पूरी तरह से कम करना, और कितना कम करना, 45% से अधिक की कमी करना, ठीक। उसके बाद अभी से लेके 2030 तक शुद्ध नेट अनुमानित जो है कार्बन उत्सर्जन में 1 बिलियन टन की कटौती करना, this is again a very very important point. और 2070 तक नेट शून्य कार्बन उत्सर्जन के लक्ष्य को प्राप्त करना। कार्बन उत्सर्जन मतलब ऐसा कोई भी फ्यूल जो क्या जीवाश्म ईंधन होता है, फॉसिल फ्यूल होता है, तो चूंकि वो ऑर्गेनिक कंपाउंड होता है, कार्बनिक पदार्थ होता है, तो वो जैसे ही जलता है तो वो क्या है, कार्बन का एमिशन करता है। तो कार्बन एमिशन जो है वायुमंडल में जब भी बढ़ेगा तो ग्लोबल वार्मिंग बढ़ेगी। तो ग्लोबल वार्मिंग बढ़ेगी तो बहुत सारे लार्ज स्केल पे चेंजेस होंगे, उसके दुष्प्रभाव होंगे। तो याद रखना कि यहाँ पे कार्बन एमिशन को नेट जीरो तक करने का मतलब ज्यादा से ज्यादा हम अक्षय ऊर्जा, नवीनीकृत ऊर्जा पर हम निर्भर होंगे। और आने वाले समय में ये मतलब 2070 तक हम ऐसा होगा कि हम ज्यादा से ज्यादा क्या 100% हम कार्बन एमिशन जो है नहीं करेंगे, मतलब जीरो पर ले आएंगे, सीधा सीधा मतलब हम अक्षय ऊर्जा पर 100% डिपेंड हो जाएंगे। ठीक है, ये बातें आपको यहाँ समझ में आई। तो जो इंडेक्स बना है उसमें इंडेक्स जो अभी एसईसीआई का जो इंडेक्स है, ठीक है, तो उसमें देखते हैं कि जो टॉप परफॉर्मर कंट्री कौन है, स्टेट कौन है, फ्रंट रनर कौन है, अचीवर्स कौन है, एस्पिरेंट्स कौन है। तो यहाँ पे फर्स्ट ऐसा रैंकिंग दिखा जिसमें गुजरात फर्स्ट है, केरल सेकंड है और पंजाब को थर्ड में लिया गया है। ठीक, छोटे राज्यों में शीर्ष प्रदर्शन करने वाले में गोवा, त्रिपुरा और मणिपुर। ठीक, और अगर जो है बैड परफॉर्मेंस वाले हैं छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और झारखंड राज्य को सबसे नीचे रखा गया है। ठीक है, बस ये रैंक आप याद रखेंगे किसके द्वारा, नीति आयोग के द्वारा रिलीज किया गया है। ठीक, नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। देखेंगे यहाँ पे कि 2021 में विफल होने वाले है ना जियोसिंक्रोनस लॉन्चिंग व्हीकल F10, ठीक है, जो पृथ्वी अवलोकन उपग्रह E O S zero three का लॉन्चिंग करना था वो क्या असफल हो गया था, तो असफल क्यों हो गया था उसकी जांच के लिए पैनल बना गया है और यहाँ पे क्रायोजेनिक अपर स्टेज को जो है और मजबूत करने की सिफारिश की गई है। याद रखेंगे ये पॉइंट आपके लिए भले बड़ा सिंपल दिख रहा है, लेकिन ये बहुत सारे आपके स्टैटिक कंटेंट को कवर करते हुए लेके आया है, जिसमें कि आपको बहुत मजा आएगा अलग-अलग प्रकार के इंटरेस्टिंग फैक्ट सुन के। तो देखते हैं क्या-क्या फैक्ट है इसमें। सबसे पहले देखिएगा कि यहाँ पे जीएसएलवी मतलब जियो सिंक्रोनस लॉन्चिंग व्हीकल या geo synchronous satellite launching vehicle इसका फुल फॉर्म होता है। ठीक है, ये फुल फॉर्म भी एग्जाम में पूछा जा चुका है। यहाँ पे दूसरा वर्ड है क्रायोजेनिक। तो क्रायोजेनिक का मतलब क्या होता है, आपको भविष्य का ईंधन पूछा जाए तो क्या कहेंगे उसे, हाइड्रोजन कहेंगे। हाइड्रोजन को भविष्य का ईंधन कहा जाता है। और हाइड्रोजन को जब हम बहुत ही कम ताप, जिसमें कि देखते हैं minus two fifty degree three Celsius पर हम क्या करते हैं, कंप्रेस कर देते हैं। ठीक, और दूसरा ऑक्सीजन को जो है वो क्या है, एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, मतलब ऑक्सीकारक है। ऑक्सीजन जलने में सहायक होती है, आप सभी को पता होगा। तो ऑक्सीजन जो है इसमें temperature minus one eighty three degree Celsius तक हम कंप्रेस कर लेते हैं। तो इसके बाद जो है ये क्या करते हैं, ये एक क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी का क्या है, ये निर्माण करता है, जो क्या है बहुत ज्यादा, ज्यादा मतलब अत्यधिक ज्यादा, बहुत ज्यादा एनर्जी या थ्रस्ट जनरेट करता है। तो क्रायोजेनिक ये टेक्नोलॉजी जो किसी समय में भारत पाने के लिए बहुत ज्यादा प्रयास कर रहा था, जिसमें रशिया हमको मदद भी करना चाह रहा था, लेकिन बीच में यूएसए ने उसे रोक दिया। तो भारत ने इसे वर्ष 2009 के बाद 2014 तक अपने डेवलपमेंटल स्टेज में इसे डेवलप किया, जिसमें कि 2014 में पहली बार उसने सक्सेसफुली इसे इसका टेक्नोलॉजी प्रदर्शन किया। ठीक है, तो बस याद रखेंगे क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी में क्या-क्या ये गैस यूज किए जाते हैं, क्या-क्या, hydrogen, oxygen. Hydrogen minus two fifty three degree, oxygen minus one eighty three degree. ठीक है, तो ये बातें आप याद रखेंगे जिसमें क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी जो है होती है। क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी बहुत ज्यादा ऊर्जा प्रोड्यूस करती है, इसलिए कि सैटेलाइट लॉन्च करना, मिसाइल लॉन्च करने में ये बहुत ज्यादा मददगार होता है। तो ये बातें आपको याद रखनी है। ठीक है, अब इसमें क्या है, जो लॉन्च, ये आपको देख रहे हैं कि ये इतना सक्सेसफुली इंजन है या इतना सक्सेसफुली इंजन ये डेवलप किया हुआ है कि कितने भी 10,000 टन तक की सैटेलाइट को लॉन्च कर सकता है। कैन यू बिलीव ये बिकॉज क्यों पॉसिबल हो पाया? Because of this cryogenic technology. ठीक है, जिसमें कि हम बड़े-बड़े सैटेलाइट को, बहुत हैवी सैटेलाइट को हम, अ, जो है लॉन्च कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए इसके बारे में कुछ फैक्ट ये जो पैनल बना है, पैनल आपके कोई काम का नहीं है, लेकिन यहाँ पे सी यू एस को अपर स्टेज को क्या है बेसिकली यहाँ डेवलप करने की बात की गई है। तो यहाँ पे सीधा सीधा क्या है, सी यू एस क्रायोजेनिक का अपर स्टेज, C U S, C U S का अपर स्टेज का मतलब देखिए, अगर आप देखते हैं लेटेस्ट जो इंजन है, लेटेस्ट जो, जो है लॉन्चिंग होते हैं, स्टेज वन में क्या होते हैं, सॉलिड यूज किए जाते हैं। स्टेज टू में क्या होता है, स्टेज टू में क्या होता है, यहाँ पे लिक्विड यूज किए जाते हैं, और स्टेज थ्री में जैसे होता है तो ये क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी यूज की जाती है। तो पहला ईंधन जो है आप देखते हैं सॉलिड था, जल गया। दूसरा ईंधन क्या है, लिक्विड है, जल गया, और उसका जो है एनर्जी मिलेगा सैटेलाइट लॉन्च करने में, मिसाइल लॉन्च करने में। और तीसरा जैसे ही इंजन पहुंचता है वो है आपका क्रायोजेनिक इंजन, तो वहां पे हाइड्रोजन ऑक्सीजन जो है वो यूटिलाइज होते हैं और बहुत ज़्यादा एनर्जी निकलती है। तो इतनी ज़्यादा एनर्जी निकलती है कि कितने भी भारी वाले सैटेलाइट मिसाइल को लॉन्च किया जा सकता है। तो यहाँ पे देखेंगे इसके बारे में कुछ फैक्ट कि यहाँ पे देखते हैं कि सी यू एस का जो है हम अगले छमाही में इसे लॉन्च करने की स्थिति में फिर से आ जाएंगे, मतलब इसकी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी को हम जो प्रॉब्लम हुई थी उसे दूर कर लेंगे, ये कहा गया है। अब यहाँ पे देखेंगे कि ये जो पहला दूसरा चरण था ये एग्जैक्टली ये पॉइंट है, ठीक है, याद रखेंगे, ठीक। अब यहाँ पे G S L V F F ten को जो है विफलता को क्यों शामिल किया गया, आपको इसको थोड़ा लॉजिक लगाना है। इसे इसलिए लॉजिक लगाना है क्योंकि याद रखना कि भारत का जो इसरो है या सीज जो अंतरिक्ष एजेंसी है ये बहुत फेमस है, क्योंकि यहाँ पे इसकी एक्यूरेसी एक्सेप्शनल है। इसकी एक्यूरेसी इतनी ज़्यादा अच्छी है कि बहुत सारे फॉरेन कंट्री हमको अप्रोच करते हैं, इसरो के अप्रोच करते हैं कि हमारा सैटेलाइट लॉन्च कर दो, और बदले में वो काफ़ी ज़्यादा रेवेन्यू जो है जनरेशन हो रहा है। इसलिए इसरो को जो है, इसरो की दो महत्वपूर्ण व्यावसायिक इकाइयां जो है स्थापित की गई हैं, जिसमें कि उन्नीस सौ बयानवे में आप देखते हैं क्या बना था, एंट्रिक्स कॉरपोरेशन बना था, जो एग्जाम में पूछा जा चुका है, जो क्या इसरो की व्यावसायिक इकाई है, कमर्शियल यूनिट है, याद आ रहा होगा। दूसरा है वर्ष दो हज़ार उन्नीस में एक और ऐसी व्यावसायिक इकाई बनी थी जिसका नाम है N S I L, new space India limited, ठीक है, न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड जो क्या है, इसके कमर्शियलाइजेशन यानी इसकी वाणिज्यीकरण को बढ़ावा देगा आने वाले समय में। जैसे हम नासा पर बहुत सारे कंट्री डिपेंड होते थे, अब बहुत सारे कंट्री जो है अब भारत के पास आते हैं अपने सैटेलाइट को लॉन्च कराने में। तो यहाँ पे उसके अलग-अलग लॉन्चिंग व्हीकल्स हैं, अलग-अलग प्रकार की टेक्नोलॉजी है जो भारत की इसरो के पास है, जो दुनिया के दूसरे देशों के पास शायद नहीं है, ठीक है, क्योंकि कुछ ऐसे टेक्नोलॉजी है जिसमें कि हम देखते हैं एक सौ चार सैटेलाइट को विद इन अ सेकेंड या सेकेंड्स के अंतराल में छोड़ा जाना, ये किसी कंट्री के पास ये टेक्नोलॉजी नहीं है। पूरी दुनिया शॉक रह गई थी जब हमने ये प्रदर्शन किया हुआ था। सिंगल अटेम्प्ट में हम मंगल के ग्रह तक पहुंच गए, ये अपने आप में अचीवमेंट है, ये किसी दुनिया के पास नहीं है। तो ये सब बातें आपको समझनी है।
अब यहाँ पे देखेंगे कि ये जो जीएसएलवी होता है वो कहाँ छोड़ा जाता है, तो याद रखेंगे इससे रिलेटेड जो एग्जाम में पूछे जाते हैं कि भू समकालिक उपग्रहों को जियोसिंक्रोनस ऑर्बिट्स में छोड़ा जाता है, इस प्रकार के सैटेलाइट को। तो ये भू समकालिक उपग्रह क्या है, ठीक है, यहाँ पे जियोसिंक्रोनस ऑर्बिट क्या होता है, इसकी हाइट होती है 36,000 किलोमीटर, ठीक है। और यहाँ पे याद रखना कहाँ छोड़ा जाता है, पृथ्वी की दिशा में, जिस दिशा में पृथ्वी घूम रही है, पृथ्वी किधर से किधर घूमती है, वेस्ट से ईस्ट की ओर, वी से याद रखेंगे तो पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है, तो उसी दिशा में छोड़ दिया जाता है। उसका कोई एंगल भी बनेगा, याद आ रहा है, उसका एंगल बनेगा। अगर आपको समझ नहीं आ रहा है तो मैं इसे फिर से लिख देता हूं। देखिए मान लो यहाँ थोड़े समय के लिए इमेजिन करिए, ये क्या है, आपका पृथ्वी है। पृथ्वी में अलग अलग ऑर्बिट होते हैं, वो ऑर्बिट में एक होता है, यहाँ पे देखेंगे इस प्रकार का, इसका कोई एंगल नहीं बनता है, तो इसे क्या कहते हैं, भूस्थैतिक कहते हैं, जियोस्टेशनरी कहते हैं। अगर यहाँ पे कोई एंगल बनाता है, यहाँ पे इस टाइप का एंगल बनाता है, ये परिपथ जो होता है, ये जो ऑर्बिट या कक्षा होता है जिसमें कि ये, ये क्या है, इक्वेटर है, तो इक्वेटर के साथ जीरो एंगल बना रहा है, तो जियो स्टेशनरी भूस्थैतिक है, जिसकी भी हाइट क्या है, छत्तीस हजार किलोमीटर होता है। लेकिन अगर ये एंगल का फॉर्मेशन कर रहा है, मतलब क्या है, एंगल का फॉर्मेशन कर रहा है, तो सीधा सीधा ये क्या है, जियोसिंक्रोनस ऑर्बिट है, जिसमें कोई एंगल ऑफ इंक्लिनेशन होता है, उसमें कोई कोण बनता है, ठीक है। तो ये क्या है, जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट होता है। और एक होता है, आपने पोलर ऑर्बिट सुने होंगे, तो पोल्स यहाँ पे हैं और यहाँ पे हैं, तो ये पोलर ऑर्बिट के ऊपर इस प्रकार अगर वो क्या है चले तो वो क्या है, ध्रुवीय कक्षा कहते हैं, ठीक है। ये तीन ऑर्बिट को आपके एग्जाम में पूछा जाता है, याद रखेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे देख रहे हैं कि आगे इससे रिलेटेड क्या पॉइंट है उसे समझिएगा कि यहाँ पे बस इस पॉइंट में लाइक कुछ और बातें हैं जो डिफरेंट टाइप की जो लॉन्चिंग व्हीकल्स हैं, तो वो लॉन्चिंग व्हीकल्स को भी देख लीजिए। ये आपका स्टैटिक पार्ट है कि भारत के द्वारा लॉन्च किया गया यहाँ पे पहला सैटेलाइट लॉन्चिंग व्हीकल कौन सा है, उसका नाम है S L V satellite launching vehicle, जिससे पहली बार उन्नीस सौ, ठीक है, 1980 में क्या है यहाँ पे इसे लॉन्च किया गया था एस एल वी थ्री के नाम से, ठीक है। हालांकि हमने 1979 में भी ट्राई किया था, असफल रहा था, उसके बाद सक्सेसफुली कहें तो 1980 है और पहला अटेम्प्ट कहें तो 1979 है, ठीक। उसके बाद देखते हैं दूसरा हमारा, देखो ये पहला जनरेशन हो गया, फिर ये दूसरा जनरेशन हो गया। इसके बाद ये, ये क्या है, बेसिकली प्रक्षेपण यान या लॉन्चिंग व्हीकल्स हैं। अगर आपको समझ आ रहा होगा स्पेस टेक्नोलॉजी अगर आप देखते हैं, अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी जो आपके सिलेबस में है, उसमें क्या देखते हैं कि पहला ऐसा लॉन्चिंग व्हीकल कौन सा है, तो सैटेलाइट लॉन्चिंग व्हीकल्स। उसके बाद देखते हैं ऑगमेंटेड सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, संवर्धित सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, इसे बनाया गया था वर्ष उन्नीस में, ठीक है। इसके बाद देखते हैं ध्रुवीय satellite launch vehicle, polar satellite launch vehicle, इसके ठीक एक वर्ष बाद उन्नीस सौ तिरानवे में इसे लॉन्च किया गया। तो यहाँ पे देख रहे हैं S L V three, A S L V, फिर पी एस एल वी। तो पी एस एल वी बहुत ज्यादा सक्सेसफुल माना जाता है अब तक के अपने जो है चौवन अटेम्प्ट में, ठीक है, चौवन अटेम्प्ट में ये बावन टाइम्स जो है ये सफल हुआ है। तो यहाँ पे ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ये क्या है, पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल क्या है, नब्बे के दशक का हीरो कहा जाता है, क्योंकि पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल के थ्रू हम बड़ी-बड़ी जो है हमने यात्राएं की हैं। दो हज़ार आठ का जो है चंद्रयान मिशन हो, मार्स ऑर्बिटल मिशन हो, ये सब जो है पी एस एल वी की मदद से क्या है लॉन्च किए गए थे। ये बातें आपको याद रखनी है। अब यहाँ पे आप ये समझिएगा कि polar satellite launching vehicle polar orbit में, जैसे ध्रुवीय कक्षा में क्या है लॉन्च करने के लिए यूज किया जाता है। लेकिन ऐसे सैटेलाइट जो क्या है कम्युनिकेशन या संचार सैटेलाइट होते हैं, तो कम्युनिकेशन सैटेलाइट क्या होते हैं, जनरली पृथ्वी के ऑर्बिट में क्या है बड़े कक्षा में छोड़े जाते हैं, ऊंचाई में छोड़े जाते हैं। जैसे ये पृथ्वी है तो पृथ्वी में ज्यादा ऊंचाई पे होगा तो ज्यादा रेडियस कवर होगा, तो ज्यादा, जैसे कम ऊंचाई में होता तो इतना कवर होता, लेकिन ज्यादा ऊंचाई में है तो पूरा पार्ट कवर हो रहा है। इसलिए आप देखते हैं कि जितने भी कम्युनिकेशन सैटेलाइट है वो ज्यादा ऊंचाई पर छोड़े जाते हैं। तो ज्यादा ऊंचाई पर छोड़े जाएंगे सीधा, तो उसका मतलब क्या होगा कि वहां पे आपको ऊंचाई तक छोड़ने के लिए आपको ज्यादा एनर्जी चाहिए, तो ज्यादा एनर्जी चाहिए मतलब ज्यादा प्रकार के पावरफुल टाइप के लॉन्चिंग व्हीकल चाहिए। तो उस समय कौन मदद करता है, G S L V, geo synchronous launch vehicle, जिसका नाम है, यहाँ पे देखते क्या है दो हज़ार एक में क्या है ये डेवलप किया गया था। और इसके बाद देखते हैं इसका जो advance version G S L V mark two, G S L V mark three जैसे जो है लेटेस्ट प्रकार के इस प्रकार के लॉन्चिंग व्हीकल डेवलप किए गए, ठीक है। ये वही है दो हज़ार एक में। इसके बाद देखते हैं एस एस एल वी जो है दो हज़ार उन्नीस से क्या है, ये क्या है आप देखते हैं एन एस I L के द्वारा लॉन्च किया जाना प्रस्तावित है। कुछ इसके जो है दो हज़ार बाईस में अभी क्या है लॉन्चिंग होने वाले हैं, ठीक है। आर एल वी टी डी मतलब रीयूज लॉन्चिंग व्हीकल और टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेशन, इसका फुल फॉर्म, जिसमें कि आप देखेंगे कि पुनः प्रयोग भविष्य में ऐसे प्रकार के रॉकेट होंगे कि एक बार हम उसकी क्या द्वारा क्या सैटेलाइट लॉन्च कर लेंगे और रॉकेट वापस आके जैसे कि अब लाइक कोई एरोप्लेन लैंडिंग करता है उसी प्रकार का लैंड करेगा और भविष्य में फिर से उसे दोबारा यूज कर पाएंगे। ऐसी टेक्नोलॉजी भविष्य में आने वाली है। भारत के पास इसे आर एल वी टी डी जो है वर्ष दो हज़ार सोलह में डेवलप किया जा चुका है इसरो के द्वारा, लेकिन ये टेक्नोलॉजी का डेमोन्स्ट्रेशन था, इसका लॉन्चिंग व्हीकल का जो डेवलपमेंट है वो भविष्य में होना है, ठीक है। तो आज के सेशन में हम इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में कुछ और महत्वपूर्ण Current affairs के साथ अगले वीक में। किसी प्रकार का डाउट है तो डेफिनेटली आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, ठीक है। आज के लिए thank you, have a nice day.